हेलो, आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, कंपटीशन हो या एंट्रेंस एग्जाम हो या किसी भी तरह का एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो ये बीपीएससी का जो है आंसर की है और मैथ का क्वेश्चन इसमें हम देखने वाले हैं। तो इस वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा जिससे कि जानकारी मिले, सही मिले, सटीक मिले और क्वेश्चन और आंसर देख लीजिए, आप लोग सॉल्व करने का प्रयास कीजिएगा। किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो क्वेश्चन प्रोवाइड कराने का मतलब हमारा एक उद्देश्य है जो आप इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास कीजिएगा। तो यहाँ पर एक और जानकारी दे देते हैं, जो है लैंग्वेज पेपर और जनरल स्टडी पेपर, जो भी पेपर हुआ है बीपीएससी का, ये जो है सबका सेम है। म्यूजिक का हो, मैथमेटिक्स का हो या साइंस का हो या अदर कोई भी सब्जेक्ट का, तो ये दोनों पेपर जो है सभी का सेम है। तो इसमें जो है हम सिर्फ मैथ का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है, जो कि आप पार्ट यहाँ पर देख सकते हैं इकहत्तर से एक डेढ़ सौ तक दिया गया है। तो इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे और इसका जो है सेम है, तो आपको पिछले वीडियो में प्रोवाइड करा दी है, उसको जा कर के देख लीजिएगा, जिससे कि आपको आइडिया मिल जाए जो किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, लैंग्वेज और जनरल स्टडी में। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं मैथ का क्वेश्चन, आप लोग सॉल्व करके देखिएगा, ठीक है, क्वेश्चन और आंसर आप लोग को प्रोवाइड कराते हैं। तो चलिए यहाँ पर देख सकते हैं पार्ट थर्ड यहाँ पर और मैथमेटिक्स क्वेश्चन। तो आप सभी सबसे पहले देख लीजिए 71 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो 71 का जो है ए राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आप 74 नंबर क्वेश्चन देख पा रहे होंगे यहाँ पर, तो इसका जो है समीकरण का इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो 74 का right answer C right answer हो जाएगा, ठीक है, आप इसको सॉल्व करके जरूर देखिएगा। उसके बाद चलिए 72 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। तो 72 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका मान निकालना है, तो इसको मान निकालेंगे तो कितना राइट आंसर होगा, तो 72 का जो है राइट आंसर ई हो जाएगा, ठीक है, उपयुक्त में से कोई नहीं आएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद चलिए 75 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, तो इसका जो है घनों का योग क्या होगा, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो चलिए 75 का राइट आंसर सी हो जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो 76 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो 76 नंबर का राइट आंसर ई हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है, उपयुक्त में से कोई नहीं। उसके बाद चलिए 73 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर देख लेते हैं, तो इसका राइट आंसर ए का राइट आंसर हो जाएगा आपका, इसका जो है ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए राइट आंसर हो जाएगा 6, ओके। तो चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
तो चलिए उसके बाद देख लेते हैं यहाँ पर जो है सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर साइन तीन हज़ार दिया गया है डिग्री, तो इसका मान क्या होगा? तो चलिए राइट आंसर इसका देख लेते हैं। तो सेवेंटी सेवन का ए राइट आंसर हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं अस्सी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास कीजिएगा, देखिएगा कितना सॉल्व कर पाते हैं, किसी भी एग्जाम की आप तैयारी करते हैं तो। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लीजिए सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन का जो है इसका जो है परिभाषित करने का सूत्र क्या है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा सेवेंटी एट का, तो ये इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा बहुलक बराबर थ्री माध्यिका माइनस टू माध्य। उसके बाद चलिए यहाँ पर सेवन एट्टी वन का देख लेते हैं। तो एट्टी वन का जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाएगा डी जो है इसका राइट आंसर होगा, उपयुक्त में से एक से अधिक, ठीक है। आप लोग निकाल के देखिएगा। तो उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 82 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, 82 का जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ए इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। इसको सॉल्व करके आप सभी जरूर देखिएगा। तो चलिए फटाफट क्वेश्चन और आंसर देखते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं 83 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, तो 83 का जो है राइट आंसर सी हो जाएगा आपका, ठीक है, सी राइट आंसर हो जाएगा। 86 का क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, 86 का क्वेश्चन रहा ये, उसका आंसर क्या हो जाएगा? तो 86 का सी जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर जो है 84 का क्वेश्चन आप सभी देख पा रहे होंगे, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका चौरासी का ए राइट आंसर हो जाएगा, चौवन सौ, ठीक है। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लेते हैं 87 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं अठासी नंबर क्वेश्चन का, तो आप लोग क्वेश्चन देख लीजिए, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो अट्ठासी का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए 85 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पर जो है 89 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद 92 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 92 का जो है right answer B right answer हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं नब्बे नंबर क्वेश्चन आप लोग देख लीजिएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद 93 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ये इसका भी जो है राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं एका इक्यावन सॉरी 91 नंबर क्वेश्चन का जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका जो है 91 का राइट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। उसके बाद 94 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा 94 का बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, तो चलिए पंचानवे नंबर क्वेश्चन का देख लेते हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा सी जो है राइट आंसर हो जाएगा बारह सौ छियानवे। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख सकते हैं 98 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो 98 का जो है राइट आंसर ए आपका 400 राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसका चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर 96 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, 96 का जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, बी जो है राइट आंसर हो जाएगा। 99 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो 99 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका बी जो है इसका भी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पर 97 नंबर क्वेश्चन, 97 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो 97 का सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। और 100 का जो है कितना इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, तो इसका जो है 100 का बी जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी। तो ये हो गया। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं 101 नंबर, यहाँ पर अर्जित साधारण ब्याज का अनुपात है, तो अनुपात यहाँ पे बताना है, आप लोग क्वेश्चन देख पा रहे होंगे। तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा 101 का बी जो है राइट आंसर हो जाएगा दो अनुपात तीन। उसके बाद जो है 104 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका जो है राइट आंसर बत क्या हो जाएगा, तो आपका 104 का राइट आंसर जो है ए हो जाएगा राइट आंसर, 16 मिनट। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 102 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, आवश्यक वर्षों की संख्या यहाँ पर ज्ञात करना है, तो 102 का जो है राइट आंसर हो जाएगा ए, 4 वर्ष, ठीक है। उसके बाद चलिए यहाँ पर 105 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। 105 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो 105 नंबर क्वेश्चन का right answer C right answer हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं।
103 नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा? तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका 103 का ए, ठीक है, ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, ये क्वेश्चन को सॉल्व करके देखिएगा आप सभी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 106 नंबर का बी जो है राइट आंसर हो जाएगा, आठ दिन। चलिए नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पर जो है 107 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका right answer A right answer हो जाएगा। उसके बाद 110 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? तो सही उत्तर 110 का जो है आपका हो जाएगा ए, ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट 108 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए, और इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? 108 का जो है राइट आंसर आपका सी जो है राइट आंसर हो जाएगा, 14 घंटे में। उसके बाद 111 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, 111 का जो है राइट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है, 20 मीटर। उसके बाद चलिए नेक्स्ट 109 नंबर क्वेश्चन देखिए, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 109 का बी जो है राइट आंसर हो जाएगा, 50। उसके बाद 112 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, तो 112 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, तो चलिए एक 113 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? 113 का जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा ई, ठीक है, उपयुक्त में से कोई नहीं। उसके बाद 116 नंबर क्वेश्चन आप सभी देख लीजिए, 116 नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 116 का जो है ई जो है राइट आंसर हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं 117 नंबर क्वेश्चन। तो 117 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए यहाँ पर 114 नंबर क्वेश्चन आप, आप लोग के सामने दिख रहा होगा, तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी राइट आंसर हो जाएगा इसका। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो 115 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए आप सभी, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 115 का ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है यहाँ पर 118 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, तो चलिए 119 नंबर क्वेश्चन का देख लेते हैं, द्विघात बहुपद का। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
तो वो 119 का राइट आंसर आपका बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, दोनों ऋणात्मक है। उसके बाद यहाँ पर देख लेते हैं 122 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर ई जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। उसके बाद चलिए नेक्स्ट 120 नंबर क्वेश्चन देख पा रहे होंगे आप सभी रैखिक समीकरण, तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, 120 का जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा सी जो है राइट आंसर हो जाएगा माइनस वन। उसके बाद 123 नंबर आप लोग क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 123 का ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो 121 का जो है राइट आंसर आप लोग देख पाएंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा 121 का, तो इसका जो है राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है, पाँच बट्टा छः। उसके बाद है 124 नंबर क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, इसका राइट आंसर क्या होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ई, ठीक है, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो चलिए देख लेते हैं। उसके बाद 125 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो 125 का जो है राइट आंसर आपका ए हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद 128 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, तो 128 का क्या हो जाएगा राइट आंसर, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए यहाँ पर 126 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका राइट आंसर क्या होगा, तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा 126 का सी जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और टेंथ में इस तरह के सवाल आप लोग बहुत ज़्यादा बनाए होंगे, आराम से ये सब पर्सन सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, तो एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं 127 नंबर क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो 127 का राइट आंसर ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। 130 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, तो इसका जो है 130 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो 130 का जो है सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, तो 131 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, 131 नंबर ए इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। 134 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो 134 का जो है ए राइट आंसर हो जाएगा, इसका भी जो है ए राइट आंसर होगा। उसके बाद चलिए 135 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। 135 का जो है राइट आंसर क्या होगा, इसका भी जो है ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट 132 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं।
132 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो है 132 का राइट आंसर बी हो जाएगा। उसका नेक्स्ट 136 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 136 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पर, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा 136 का राइट आंसर सी, ठीक है, 90 डिग्री। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो 133 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा 133 का? तो इसका जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, 14 सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख सकते हैं 137 नंबर क्वेश्चन का ए का मान ज्ञात करना है, तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा 137 का ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए 10 डिग्री। उसका नेक्स्ट तो 138 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 138 का जो है सी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद 142 नंबर क्वेश्चन देख पा रहे होंगे आप सभी, तो 142 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 142 का ए राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो एक सौ उनचालीस नंबर क्वेश्चन आप सभी देख पा रहे होंगे, तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो एक सौ उनचालीस का राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, ठीक है। उसके बाद 143 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा 143 का? तो 143 नंबर का राइट आंसर बी हो जाएगा इसका भी। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लेते हैं 140 नंबर क्वेश्चन, तो 140 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 140 का राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, इसका भी जो है राइट आंसर बी है। उसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं। तो 144 नंबर आप लोग क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, तो 144 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 144 का ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर 141 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसको सॉल्व करना है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा 141 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है, सी देख सकते हैं 141 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर है। 145 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 145 का राइट आंसर आपका हो जाएगा सी नंबर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद 148 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है, तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? 148 का सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए 146 नंबर क्वेश्चन देखेंगे। तो 146 नंबर क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, माध्यिका और माध्य का अंतर बताना है इसमें, ठीक है। तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? 146 का राइट आंसर ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद चलिए एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। तो एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ई, उपयुक्त में से कोई नहीं। उसके बाद नेक्स्ट एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, तो एक सौ सैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है, सी राइट आंसर हो जाएगा। और उसके बाद जो है सबसे लास्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, यहाँ पर जो है एक सौ पचासवां क्वेश्चन जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए, ठीक है। तो आप सभी जो है इतना पर्सन देखें, ठीक है, पचहत्तर से लेकर के डेढ़ सौ तक, तो इसमें से सॉल्व करके देखिएगा कितना आप जो है सॉल्व कर पाए हैं। और आप लोग जो है बीपीएससी का एग्ज़ाम दिया है तो मिला लीजिएगा कितना आपका जो है सही हुआ, कितना गलत हुआ। और ये वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video.